Hi my beauties, welcome back to my YouTube channel. आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कि vitamin c serum हमारे स्किन के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, उसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, किस टाइम में vitamin c serum हमें यूज़ करने चाहिए और कितना परसेंटेज यूज़ करना चाहिए और कौन से ब्रांड का vitamin c serum बेस्ट होता है, ये सारी जानकारी मैं आज आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए अपना वीडियो शुरू करते हैं। Let's go. Vitamin C serum के बारे में बात करने से पहले कहना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर लेना, बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करना, जिससे जब भी मेरा कोई नया वीडियो आए आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। सबसे पहले बात करते हैं कि विटामिन सी होता क्या है। विटामिन सी एक्टिव इंग्रेडिएंट के साथ साथ मोस्ट पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट भी है। अगर आपकी स्किन सनबर्न के कारण डैमेज हो चुकी है या फिर आपको हाइपर पिगमेंटेशन है, फिर रेडनेस सा है, या फिर जैसे सपोज पिंपल तो चली जाती है लेकिन उनके मार्क्स रह जाते हैं, यहाँ पे बहुत सारे वाइट हेड्स होते हैं कुछ लोगों की, इसके अलावा भी किसी भी प्रकार का अगर आपके चेहरे पे डार्क स्पॉट है तो वो उसको रिड्यूस करता है, साथ में ब्राइटनिंग का भी काम करता है। सन के कारण, मतलब सन डैमेज के कारण हमारी जो स्किन की जो सेल है वो कभी-कभी वीक हो जाती है, उसे भी वो प्रमोट करता है और साथ में आपके स्किन को बहुत अच्छी तरीके से हाइड्रेट करता है। आपने बिल्कुल सही सुना कि vitamin c serum हाइड्रेशन का भी काम करता है। अगर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन है या फिर एक्ने मार्क्स है या पिंपल के कोई भी मार्क्स हैं तो vitamin c serum के साथ अगर आप हाइलुरोनिक एसिड मिक्स करके अप्लाई करते हो तो उसका रिजल्ट बहुत अच्छा होता है। अब बात करते हैं कि vitamin c serum use करने का परफेक्ट टाइम क्या है या कितना परसेंटेज vitamin c serum हमें यूज़ करना चाहिए या कौन से एज ग्रुप में करना चाहिए या फिर कौन से स्किन टाइप के लिए करना चाहिए। सबसे पहली बात तो अगर आपकी स्किन सुपर सेंसिटिव है तो प्लीज़ पहले आप किसी डॉक्टर से कंसर्न करें, या फिर अगर आप vitamin c serum अपने स्किन रूटीन में ऐड करना चाहते हो तो सबसे पहले पैच टेस्ट लें। अगर आपको किसी भी प्रकार का इचीनेस नहीं होता है या फिर कोई भी एलर्जी नहीं होती है तो भी आप अप्लाई करें। दूसरी बात, अगर आप बिगिनर हो, पहली बार vitamin c serum अपने skincare routine में ऐड करना चाह रहे हो तो कोशिश करना जितना कम परसेंटेज हो सके। जैसे vitamin c serum 20% का भी आता है, 15% का भी आता है, 10% का आता है। तो अगर आप बिगिनर हो तो 10% से ही शुरू करना, क्योंकि क्या है ना, कोई भी स्किन रूटीन में अगर आप चेंज करते हो तो आपके स्किन को भी आदत नहीं है उस चीज़ की, तो उससे इन्फेक्शन हो सकते हैं। तो सबसे पहले कम से शुरुआत करें, 10 या फिर 15, उससे ज़्यादा ना करें। लेकिन इस बात का हमेशा ध्यान रखें, अगर आपको ज़रा भी इचीनेस होता है या फिर रेडनेस होता है तो तुरंत उसे यूज़ करना स्टॉप करें। अब बात करते हैं कि vitamin c serum use करने का परफेक्ट टाइम क्या होता है। अगर आप बिगिनर हो तो आपको एक ही टाइम यूज़ करना है, रात में सोने से पहले। और जैसे मैंने जब vitamin c serum use करना शुरू किया था तो मैं पहले एक ही बार यूज़ करती थी, लेकिन अभी मैं दो टाइम उसे यूज़ करती हूँ, एक बार दिन में, एक बार रात में। अगर आप दिन में vitamin c serum use करते हो तो इस बात का ध्यान रखना कि vitamin c serum use करने के तुरंत बाद आपको सनस्क्रीन अप्लाई करना है, चाहे वो आप घर पे रहो या फिर बाहर हो। ऐसा नहीं कि मैं घर से बाहर नहीं जा रही हूँ तो मैंने सिर्फ सीरम लगा के छोड़ दिया है, मैं सनस्क्रीन अप्लाई नहीं करूँगी, उससे आपका स्किन डैमेज हो सकता है। क्योंकि चाहे आप घर में रहो या फिर बाहर रहो, सूरज की जो रोशनी है उसका टेम्परेचर हमारे बॉडी को मिलता है, तो इस बात का प्लीज़ ध्यान रखना।
अब बात करते हैं कि कौन सा vitamin c serum use करें। मार्केट में बहुत सारे vitamin c serum है, लेकिन मुझे जो दो बेस्ट लगे हैं, क्योंकि उस दोनों को मैंने 2022 में कंटिन्यू यूज़ किया है, प्लस मेरे फैमिली में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने यूज़ किया है। मैंने गूगल पे भी रिसर्च किया है और साथ में मैंने यूट्यूब में भी बहुत लोगों के जो रिव्यूज़ हैं वो देखे हैं। उसके बाद मैंने इसे परचेस किया, ट्राई किया, नो डाउट उसके रिजल्ट बहुत अच्छे लगे। एक अफोर्डेबल रेंज में है, एक लग्जरी ब्रांड में है, लेकिन दोनों का काम मोस्टली एक जैसा ही है। आपके बजट में जो बैठता है वो आप परचेस करके देख सकते हो। जो पहला मैं अफोर्डेबल रेंज में विटामिन सी आपको सजेस्ट करूंगी और ये बिगिनर के लिए परफेक्ट है, वो है आपका प्लम का विटामिन सी 15%। ये 15% है vitamin c serum, लेकिन बिगिनर के लिए ये बहुत अच्छा काम करता है। अगर आपकी स्किन डल है, प्लस कोई भी सन डैमेज है, कोई भी एक्ने मार्क्स है, पिगमेंटेशन है, वाइट हेड्स है, बहुत अच्छा काम करता है। साथ में आपके स्किन को हाइड्रेट रखता है और बहुत प्यारा सा ग्लो भी लाता है। तो अगर आपने अभी तक अपने skincare routine में विटामिन सी को ऐड नहीं किया है तो प्लीज़ और टाइम वेस्ट ना करें, अपने हेल्दी स्किन के लिए विटामिन सी को अपने skincare routine में ऐड कर लें। अगर आप इसे रॉ नहीं लगा सकते, वैसे इसे आप रॉ भी लगा सकते हो अपने फेस में डैप डैप करके अपनी उंगलियों पे लेके, वरना इसे आप मॉइस्चराइजर में मिक्स करके भी लगा सकते हो। इसकी जो एमआरपी है वो है फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ प्लस अगर आप इसे नायका से लेते हो या फिर प्लम के ऑफिशियल वेबसाइट से लेते हो तो हमेशा डिस्काउंट कुछ ना कुछ चलता रहता है, तो अराउंड 500 या 495 रुपीज़ में भी कभी-कभी ये मिल जाता है। तो आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना। दूसरा बात करती हूँ मैं लग्जरी ब्रांड का एक जो vitamin c serum है, और ये मेरी थर्ड बॉटल है और इसे मैंने कंटिन्यू यूज़ किया है। पहले मैं प्लम यूज़ करती थी क्योंकि वो बिगिनर के लिए मैंने जैसा कहा बेस्ट है, और जब मैंने शुरुआत की थी तो मैंने प्लम से की थी और अभी मैं इस ब्रांड का यूज़ करती हूँ। माइंड ब्लोइंग प्रोडक्ट है, थोड़ी सी कॉस्टली है, लेकिन प्रोडक्ट के रिजल्ट बहुत अच्छे हैं। वो है आपका klairs का ये प्योर विटामिन सी। ये सीरम भी आपके डल स्किन को ब्राइट करता है, साथ में कोई भी पिगमेंटेशन या कोई भी मार्क्स हो बहुत अच्छे से उसे रिमूव करता है। लेकिन किसी भी चीज़ के अच्छे रिजल्ट के लिए कम से कम एक महीने से या दो महीने आपको यूज़ करने होंगे। तो अगर आप भी चाहते हो कि vitamin c serum का कुछ अच्छा रिजल्ट देखने को मिले तो कंटिन्यू एक महीने या दो महीने ट्राई करके देखना। इसके रिजल्ट भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन अगर आप बिगिनर हो तो मैं इसे यूज़ करना मना करूँगी। आप चाहे तो इसे ट्राई करके देखना। एक बात का हमेशा ध्यान रखना कि vitamin c serum को हमेशा कोल्ड और डार्क प्लेस में ही रखते हैं, क्योंकि अगर उसमें ज़रा भी धूप लगी या फिर हवा लग गई, अपने ढक्कन थोड़ा सा खुला छोड़ दिया ना, तो ये जो ट्रांसपेरेंट दिख रहा है ना सीरम, वो पूरा येलो हो जाता है, मतलब लेमन कलर का हो जाता है। तो इसलिए हमेशा ठंडा और अंधेरी जगह पर रखें क्योंकि वो उस टाइम में ही सेफ रहेगा। अब बात करते हैं कि ये कौन से स्किन टाइप के लिए बेस्ट होगा। सच मानो तो मेरी जो स्किन है वो सेंसिटिव है, साथ में ड्राई है। ये ऑल स्किन टाइप वाले यूज़ करते हैं और vitamin c serum सच में ऑल स्किन टाइप पे जाता है, लेकिन डिपेंड करता है कि आपकी जो स्किन है वो कितना सेंसिटिव है। तो अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद आपकी स्किन सेंसिटिव है, आप कोई भी चीज़ जैसे यूज़ कर रहे हो, चाहे वो सीरम हो या फिर कोई भी स्किन केयर प्रोडक्ट, उससे आपको इचीनेस हो जाता है, आपको सूट नहीं करता, तो सबसे पहले आप स्किन के डॉक्टर से कंसर्न करें। उसके बाद ही अपने skincare routine में, चाहे वो हाइलुरोनिक एसिड सीरम हो या फिर vitamin c serum हो या नाइसमाइड हो या फिर सैलिसिलिक एसिड सीरम हो, कोई भी अपने skincare routine में ऐड करें। तो ये था मेरा आज का वीडियो vitamin c serum के बारे में कि उसे क्यों यूज़ करें, उसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं। आई होप कि ये आपके लिए यूज़फुल रहा होगा और साथ में कौन से दो best vitamin C serum उसके बारे में भी मैंने आपको बताया। इसके अलावा अगर कोई ऐसा vitamin c serum है जिसको आप यूज़ कर रहे हो, उसके रिजल्ट आपको बहुत अच्छा देखने को मिला है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलती हूँ बहुत जल्द नए वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। बाय, लव यू ऑल।